हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज TCS NQT में यानी ट्वेल्थ ऑफ सितंबर में जो coding क्वेश्चन पूछा गया था वो मैं यहाँ पे आपके सामने सॉल्व करने वाला हूँ। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम लोग ऐसे ही बढ़िया बढ़िया वीडियोस लाते रहते हैं। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो यहाँ पे देखो हमें क्वेश्चन क्या गिवन है, a chocolate factory is packing chocolates into packet. ठीक है, जाहिर सी बात है अगर चॉकलेट की फैक्ट्री है तो चॉकलेट ही पैक करेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो chocolate packets here represent an array of n number of integer value. ठीक है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि जो जो चॉकलेट पैकेट है यहाँ पे हमारा जो एरे है वो चॉकलेट पैकेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखो हमारा टास्क क्या है, the task is to find the empty packets of chocolate and push it into end of conveyor belt. ठीक है, कन्वेयर बेल्ट छोड़ दो, हमें क्या करना है, हमें जो एरे गिवन है उसके एंड में हमें पैकेट को पुश करना है। लेकिन कौन से पैकेट को, ऐसा पैकेट जिसमें एम्प्टी हो, मतलब जीरो वैल्यू हो। ठीक है, जीरो एम्प्टी पैकेट मतलब यहाँ पे देखो क्लियरली मेंशन किया है जीरो चॉकलेट्स हो, तो वो हमें क्या करना है, एंड में पुश करना है एरे के। अब देखो यहाँ पे आप लोगों को अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा तो यहाँ पे टेस्ट केस से आप लोग समझ सकते हो। तो देखो यहाँ पे n की वैल्यू सात है, यानी हमारे पास सात पैकेट है। देखो पहले पैकेट में है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, पहले पैकेट में है चार चॉकलेट, दूसरे में है पाँच, तीसरे में है जीरो, चौथे में है वन, पांचवे में नाइन है, फिर जीरो, फिर फाइव और फिर जीरो। अब देखो हमें अल्टीमेटली करना क्या है, जिस भी पैकेट में जीरो चॉकलेट्स है उन्हें हमें end of the array push करना है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो फोर में तो फोर है, यहाँ पे ऐसे लिखूंगा फाइव है। अब देखो यहाँ पे जीरो है तो मैं क्या करूँगा, इस वन को यहाँ पे लेके आऊँगा। ठीक है, इस नाइन को यहाँ पे लेके आऊँगा तो देखो नाइन आ जाएगा, इस फाइव को यहाँ पे लेके आऊँगा और अल्टीमेटली देखो ये जो तीनों जीरोज है वो मेरे एंड में चले जाएंगे। ठीक है, मुझे इस तरह से जो है हमारा आउटपुट रिटर्न करना है। यहाँ पे देखो ये टेस्ट केस की अगर मैं बात करूँ तो देखो यहाँ पे सबसे पहली बात देखो four five zero one zero zero five है। तो देखो मैं क्या करूँगा, ये जो फोर है वो वैसा का वैसे रहेगा, फाइव रहेगा, जीरो के जगह पे यहाँ पे वन आ जाएगा, ये फाइव आगे आ जाएगा और ये जो तीन जीरोज है ये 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 जाएंगे एंड में। तो ये हमारा आउटपुट होना चाहिए। यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे जो है, यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे जो है नाइन होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे नाइन होना चाहिए जो हमने आउटपुट लिया है। ठीक है, ये ऊपर वाली टेस्ट केस जो ली है वो वहाँ की है, मेरे से जो क्या बोल सकते हैं टाइपिंग में वहाँ पे मिस्टेक हुआ है। ठीक है, तो अब मैं बात करता हूँ ये जो सेकेंड वाली टेस्ट केस है इसकी, ठीक है, ये सेकेंड वाली टेस्ट केस की। तो देखो यहाँ पे मान लो वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू सिक्स है, यानी हमारे पास सिक्स पैकेट्स है। सिक्स पैकेट देखो कौन कौन से है, पहले पैकेट में सिक्स चॉकलेट है, फिर जीरो है, फिर वन है, फिर एट है, फिर जीरो है, फिर टू है। अब देखो मैंने जैसे आपको बोला कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो भी पैकेट्स में चॉकलेट है वो हम लोग लिखेंगे, सिक्स लिखेंगे, फिर वन लिखेंगे, फिर एट लिखेंगे, फिर टू लिखेंगे। अब देखो ये जो पैकेट्स है जिनमें जीरो जीरो चॉकलेट है वो एंड में आ जाएंगी, तो ये हमारा फाइनल आउटपुट होना चाहिए। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वही हमारा फाइनल आउटपुट है। तो दोस्तों अब हमने समझ लिया कि एक्चुअल में हमें करना क्या है, लेकिन दोस्तों हम लोग इसे अचीव कैसे करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहली बात देखो मैं क्या करता हूँ, ये सेकंड वाली जो टेस्ट केस है उसे नीचे ऐसे का ऐसे उतार लेता हूँ, ठीक है। Six zero one eight zero two ये है, ठीक है, यहाँ पे जीरो है। अब देखो हमें एक्चुअल में करना क्या है, तो हमारा आउटपुट क्या आना चाहिए इसकी वजह से, तो आउटपुट आना चाहिए हमारा six one eight two zero zero ये आना चाहिए। अब देखो दोस्तों हमें ये एरे के एलिमेंट है हमारे, ठीक है, हम लोग एरे सी प्लस प्लस में हम लोग या तो एरे बना सकते हैं या तो हम लोग वेक्टर बना सकते हैं। तो चलिए मान लेते हैं मैंने वेक्टर बना लिया, ठीक है। अब देखो दोस्तों मैं क्या करूँगा, हम लोग जब वेक्टर में एलिमेंट को इनपुट लेंगे तो हम लोग क्या इनपुट लेंगे पता है क्या, हम लोग n हमें दिया रहेगा n इक्वल टू सिक्स, हम लोग लूप लगाएंगे हमारा फॉर लूप जो i इक्वल टू जीरो से लेके सिक्स तक चलेगा, ठीक है। और हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे एक एलिमेंट को इनपुट ले लेंगे, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब देखो मैं यहाँ पे ही चेक लगाऊंगा, अगर हमारा element if element is not equal to अगर जीरो है, मतलब नॉन जीरो एलिमेंट है, तभी मैं मेरे वेक्टर में उसे पुश करूंगा, ठीक। लो मान ले मैंने वेक्टर बना लिया, वेक्टर इंटीजर टाइप का बना लिया v, तो मैं क्या करूंगा v डॉट पुश बैक करूंगा वो वाले एलिमेंट को, ठीक है, वो वाले एलिमेंट को मैं पुश बैक करूंगा। अब देखो ये खत्म होने के बाद, ठीक है, और एल्स में क्या करूंगा, एल्स में करूंगा count count of zero plus plus, ठीक है। अब ये मैं क्यों कर रहा हूँ यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। अब देखो जाहिर सी बात है हमारे जो इनपुट आएगा उसमें कुछ एलिमेंट जीरो होंगे, कुछ एलिमेंट नॉन जीरो होंगे। तो इस केस में देखो सिक्स वन एट हमारे वेक्टर में चले जाएंगे, हमारे वेक्टर में क्या चला जाएगा, सिक्स वन एट और टू चला जाएगा। और देखो एल्स ब्लॉक की वजह से काउंट ऑफ जीरो भी हमारा इंक्रीज हो गया होगा। तो काउंट ऑफ जीरो कितना है, देखो यहाँ पे वन और टू है, तो काउंट ऑफ जीरो हो जाएगा टू। अब दोस्तों इतना तो मेरे वेक्टर में पहले से ही है, तो दोस्तों अब मुझे क्या करना है, मुझे एंड में दो जीरोज ऐड करने हैं। और देखो मेरे पास जीरो का काउंट भी दो है, तो मैं क्या करूंगा, वाइल जब तक मेरे काउंट ऑफ जीरो जो है वो जीरो नहीं हो जाता तब तक मैं क्या करूंगा, वेक्टर डॉट पुश बैक यानी वेक्टर के एंड में मैं जीरो को ऐड कर दूंगा, तो मेरा जो है फाइनल आउटपुट इस तरह से जो आ जाएगा। यहाँ पे जो मैंने लिखा है ये वाला, वो आ जाएगा। क्योंकि देखो सबसे पहले हमारा सिक्स वन एट टू तो पहले से ही है, हमें दो जीरोस ऐड कर दूंगा तो मेरा यह आउटपुट बन जाएगा और देखो यही मुझे फाइनल आउटपुट चाहिए। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को आइडिया समझ में आ गया होगा कि हमें क्या करना है। हमें सिंपली ट्रैवर्स करना है। ट्रैवर्स करते समय अगर नॉन जीरो वैल्यू मिलती है तो हम लोग वेक्टर में पुश करते हैं, अगर जीरो मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं उसका काउंट स्टोर करते हैं और एंड में उतने जीरोस हम लोग ऐड कर देते हैं तो हमारा फाइनल आंसर जो है बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसे सॉल्व करने के बहुत सारे मेथड्स हो सकते हैं, लेकिन मुझे ये थोड़ा सा एक्सप्लेन करने में ईजी लगा कि आपको ये किस तरह से वर्क हो रहा है ये समझ में आ जाए। तो यहाँ पे मैं लेके चलता हूँ वी एस कोड में और यहाँ पे देखो जैसे मैंने बोला था कि सबसे पहले मुझे n यानी कितने साइज का एरे है वो हमें चाहिए। तो देखो मैंने यहाँ पे n को इनपुट लिया है और मैंने काउंट जीरो वेरिएबल बनाया है, जैसे मैंने बोला था कि to store the count of zeros. ठीक है, मुझे काउंट ऑफ जीरो का ट्रैक रखना है इसलिए मैंने काउंट जीरो वेरिएबल बनाया है। अब मैंने एक इंटीजर टाइप का वेक्टर बनाया है जिसमें मैं क्या करूँगा, मेरा इनपुट ले लूँगा। ठीक है, सबसे पहली बात हम लोग फॉर लूप लगाएंगे, कितने तक, n तक लगाएंगे क्योंकि हमें n इनपुट लेने हैं। अब देखो हम लोग एलिमेंट को इनपुट ले लेंगे। अगर एलिमेंट नॉन जीरो है यानी वन टू थ्री फाइव सेवन कुछ भी होगा तो हम लोग उसे वेक्टर में पुश कर देंगे। अगर जीरो होगा तो count of zero plus plus कर देंगे, यानी उतने जीरो मेरे एरे में है। और एंड में जैसे मैंने बोला था कि मैं क्या करूँगा, जब तक मेरे काउंट ऑफ जीरो है, यानी मान लो मेरे पास तीन जीरो है तो मुझे काउंट जीरो का काउंट मेरा तीन है तो मुझे एंड में तीन जीरो पुश करने हैं, तो उसके लिए मैंने ये लूप यूज़ किया है। और एंड में मुझे आउटपुट प्रिंट करना है इसलिए मैंने ये लूप लगाया है। तो हम लोग क्या करेंगे, पूरा जो है वेक्टर, पूरा वेक्टर ट्रैवर्स कर लेंगे और हमारा जो फाइनल आउटपुट है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसे रन करके आपको दिखा देता हूँ। जो यहाँ पे एग्जाम्पल लिया था वही ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखो सेवन एंट्रीज है और यहाँ पे एरे एलिमेंट भी यही ले लेते हैं, four five zero one, four five zero one और नाइन ज़ीरो फाइव। ठीक है, नाइन ज़ीरो फाइव। तो इसका आउटपुट क्या आना चाहिए, four five one nine five zero zero. तो देखो four five one nine five zero zero जो कि हमारा एक्सपेक्टेड आउटपुट था वही हमें मिल रहा है। चलो सेकंड टेस्ट रन करके देखते हैं। सिक्स है यहाँ पे और यहाँ पे देखते हैं वैल्यूज क्या है, six zero one, six zero one और नेक्स्ट वैल्यूज क्या है, तो यहाँ पे है, तो यहाँ पे वैल्यूज है एट ज़ीरो टू। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ एट ज़ीरो और टू, इसका आउटपुट क्या आना चाहिए, six one eight two zero zero. तो देखते हैं सिक्स वन एट टू बिल्कुल सही आउटपुट आ रहा है, देखो यहाँ पे मैच कर रहा है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को ये भी जो है एकदम सिंपल सा सवाल था, तो आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से मैंने इसे सॉल्व किया है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको ज़रूर आंसर करने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।